Hello everyone, Swami Vivekanand institute में आपका एक बार फिर से स्वागत है। सो MARC 21 प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था MARC कौन से ईयर में इम्प्लीमेंट हुआ, कब उसका डेवलपमेंट हुआ, किस तरीके से वो लाया गया, इम्प्लीमेंट किया गया, कौन से ईयर में क्या क्या इम्प्लीमेंटेशन और इस्टेब्लिशमेंट हुई MARC के अंदर, MARC सेकेंड, MARC 21, इन सब के बारे में हमने पढ़ा और साथ ही साथ हमने उसके टैग्स एंड सब फील्ड्स पढ़े जो कि हमने एडिशन स्टेटमेंट तक कवर किए थे। उसी का सेकंड पार्ट आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं, सो that MARC के बारे में जितनी भी information पूछी जाती है, जो भी information आती है पेपर के अंदर, ugcnet के अंदर, वो आप अच्छे से अटेम्प्ट कर सके। एंड काफ़ी बच्चों की क्वेरी ये भी थी कि इसको ऑर्गेनाइज वे में, एक मैंने क्वेरी पढ़ी थी कि उन्होंने कहा था कि ये ऑर्गेनाइज वे में आप रखें तो ज़्यादा अच्छा होगा। सो अभी जो यूनिट 5 है आपकी, हम उस पर फोकस कर रहे हैं, सो दैट यूनिट 5 रिलेटेड सारी वीडियोस अब आपको इकट्ठे मिलेंगी। साथ के साथ उसका अरेंजमेंट भी हम ध्यान में दे रहे हैं ताकि आपको यूनिट वाइज टॉपिक अरेंज मिले, तो आपको ढूंढने में ज़्यादा दिक्कत ना हो। बाकी आप प्लेलिस्ट में भी एक्सेस कर सकते हैं उनको, वो सारे टॉपिक धीरे धीरे आपको एक ऑर्गेनाइजेशन या एक ऑर्गेनाइज वे में मिलेंगे, ठीक है। सो MARC 21 की बात करें तो हमने उसमें बहुत सारे ईयर पढ़े थे जो आप पार्ट 1 में एक्सेस कर चुके होंगे। काफ़ी बच्चे जो न्यू यूज़र है वो पार्ट 1 MARC का इससे पहले वाली वीडियो के अंदर एक्सेस कर सकते हैं, जिसमें हमने MARC के सारे ईयर का वो आया, किस तरीके से इम्प्लीमेंट हुआ, ये सब एक्सेस किया था। MARC पायलट प्रोजेक्ट 1965 में शुरू हुआ, 66 तक। देन MARC 66, 1 का ईयर 66 माना जाता है। देन MARC सेकेंड 67 से लेकर 69 तक के बीच में आया, 1969 तक। 1971 में वो नेशनल standard बना यूनाइटेड नेशन का, और 1973 में International Standard बन गया, वर्ल्ड वाइड यूज़ किया जाने लगा। तब उसको 1973 में International Standard घोषित कर दिया गया। MARC 21 1987 में आया, देन उसके और एडिशन 1990, 1994 और 2000 के अंदर आए। कौन लेकर आया था MARC? Henriette Avram, Library of Congress ने डेवलप किया था MARC standard, bibliographic standard को, ठीक है। इसके बारे में इसके बाद हमने इसके काफ़ी सारे टैग्स को भी डिस्कस किया। स्टार्टिंग के टैग्स आपके मेन जो सब फील्ड्स हैं वो ये हैं। ज़ीरो में आपकी कंट्रोल information और कोड्स रिलेटेड information आती है। 100 में main entry, one X X equal to hundred, ठीक है, यानी कि 100 रिलेटेड 200 से पहले पहले जितना भी उसमें टैग्स बनाए गए हैं उन सब में मेन एंट्री रिलेटेड information आपको डालनी होती है, भरनी होती है।
200 यानी कि 2 से 200 से लेकर में आपका एडिशन टाइटल इम्प्रिंट एरिया होता है, जिसके भी हमने और सब फील्ड डिस्कस करे। 400 series statement, 500 note section, 600 subject access field, 700 edit entry, 800 series edit entry and location, and 9 access locally defined user. तो इन डिवीज़न, ये मेन डिवीज़न्स हैं इसकी, जिसके ऊपर भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, तो इसका भी आप ध्यान रखिएगा। ये मेन डिवीज़न्स में कौन सी information है, आपको ऑप्शन में मैचिंग में ये दिया जाता है, सामने ये चीज़ें दी जाती हैं, आपको मैच करना होता है। इस तरीके से क्वेश्चन देखे गए हैं हर एक तरह से हर पेपर के अंदर ही। इस वीडियो के लास्ट में हमने इनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी लिए हैं, सो दैट आपको ये पता चले कि MARC 21 या MARC रिलेटेड क्वेश्चन किस अकॉर्डिंगली बन के आ रहे हैं और अभी हाल ही में कैसे क्वेश्चन आए हैं वो हमने इसमें इन्वॉल्व किए हैं, ठीक है। देन उसके बाद हमने पढ़ा, इनकी प्रॉपर डिटेल आपको इसके पार्ट वन में मिल जाएगी, इसलिए मैं बस अभी आपको यहाँ पे प्री कैप दे रही हूँ, इसका एक रिकैप चल रहा है। Okay, so control fields general information में हमने ये सारी चीज़ें पढ़ी, control number, control number identifier, date time, fix length, physical description, fix field, fix length and data element, ठीक है, ये सब चीज़ हमने उसमें पढ़ा पार्ट वन में। Then I S B N, I S S N, U D C, D D C, D D C number कौन से टैग फील्ड्स में आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। जीरो ट्वेंटी टैग में I S B N detail लिखते हैं आप लोग, जीरो ट्वेंटी टू में I S S N, zero eighty में U D C, zero eighty two में D D C and zero eighty three में additional D D C numbers. Clear. फिर हंड्रेड हमने मेन एंट्री का टाइटल पढ़ा था जिसमें टैग्स थे hundred main entry personal name का, one hundred ten main entry corporate name का, देन मीटिंग नेम वन हंड्रेड इलेवन में एंड देन वन थर्टी में यूनिफॉर्म टाइटल मेन एंट्री का, ठीक है। देन उसके बाद हमने टाइटल और टाइटल रिलेटेड फील्ड पढ़े जिसमें टू हंड्रेड टेन एब्रीवेटेड टाइटल था, टू ट्वेंटी टू की title, two forty uniform title, two forty three collective uniform title, two forty five जो कि यहाँ पे मेन था टाइटल स्टेटमेंट जहाँ पे हम टाइटल डालते हैं, इसके अंदर आपके ये मेन फील्ड्स थे जिसमें हम अपनी मेन एंट्री बनाते हैं, पर कोई कोई ऑर्गेनाइजेशन ये भी यूज़ करता है, तो इसीलिए मैंने सबकी information दी ताकि अगर इनके ऊपर भी क्वेश्चन बन के आ रहा है तो वो आप अच्छे से अटेम्प्ट कर सकें। क्लियर, ठीक है। सो, अभी आपको लग रहा होगा कि जल्दी जल्दी हो रहा है क्योंकि ये हम पार्ट वन में डिस्कस कर चुके हैं। जस्ट मैं इसका एक बार आपको बता रही हूँ कि क्या क्या हमने पार्ट वन में पढ़ा था। आप लोग पार्ट वन में जाकर MARC के इसको Access कर सकते हैं, वो हम इसमें वहाँ पे डिस्कस प्रॉपरली मैंने वहाँ पे इसको डिस्कस किया है। क्लियर।
246 varying form of title, 247 formal title. Edition statement आती है इसके बाद 250 edition statement, main edition statement जिसमें information ज़्यादातर libraries भरती हैं। उसके अलावा 254 में म्यूजिकल प्रेजेंटेशन स्टेटमेंट, क्योंकि हर डॉक्यूमेंट में हर information नहीं होती है तो वो अलग से उसकी सब फील्ड्स दे रखी है कि जिसमें ये information है वो आप वहाँ पर भरेंगे। बट ये जो सर्कल में कर रही हूँ ये आपकी मेन information है जो हर डॉक्यूमेंट का पार्ट होती है और वो आपका भरना एक तरह से मैंडेटरी होता है। 255 कार्टोग्राफिक मटेरियल डाटा इफ है, 256 computer file, 260 distribution publication in print area यानी कि year of publication, place of publication and publisher का नेम, 263 projected publication, 264 production publication distribution, 270 address. यहाँ तक हमने पार्ट वन में डिस्कस किया था कि क्या-क्या टैग्स है, क्या-क्या सब फील्ड्स हैं। एंड देखा जाए तो इनके ऊपर बहुत बार क्वेश्चन आए हैं पेपर के अंदर और एक कंटिन्यूटी में MARC रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता ही है। तो अगर आप एक लिस्ट प्रिपेयर कर रहे हैं कि कौन-कौन सा इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपका, तो MARC भी उसमें आप ऐड कर लीजिएगा, MARC रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। ठीक है, सो इसके बाद देखा जाए तो हमारा नेक्स्ट टर्म आ रही है, हमारे नेक्स्ट टैग्स आ रहे हैं जो कि हमने इसमें इन्वॉल्व किए हैं। Yes, here it is. So सबसे पहला आता है हमारा फिजिकल डायमेंशन। तो फिजिकल डायमेंशन की अगर बात करें तो वो आपका 300 पे आता है। फिजिकल डायमेंशन रिलेटेड जितना भी एस्पेक्ट होगा वो आप 300 के अंदर फिल करेंगे। Then 440 serial title as added entry, इसको भी अंडरलाइन कर लीजिएगा, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। जब सीरीज के टाइटल आपको added as a added entry enter करने हैं वो आप यहाँ पे करेंगे। कोई प्रॉपर डॉक्यूमेंट की सीरीज़ है उससे रिलेटेड उसके जो प्रीवियस पार्ट आ चुके हैं या उसका क्या नाम है सीरीज़ का वो यहाँ पर लिखा जाएगा। 419 series title not added entry, तो यहाँ पे खाली सीरीज टाइटल आप दे सकते हैं। 500 जर्नल नोट्स के लिए होता है, 505 bibliographic डिटेल्स के लिए होता है, बिब्लियोग्राफी इसमें आप लिख सकते हैं। नोट सेक्शन यहाँ पे 500 जर्नल नोट्स में आता है। 505 formatted contents, 508 creation and production credits, 510 citation reference. If case में मतलब आपका जो जर्नल आर्टिकल है उसको कितनी बार साइटेड किया गया तो वो साइटेड रेफरेंस में आएगा। ठीक है, तो डिपेंड ऑन द डॉक्यूमेंटेशन उसके अकॉर्डिंगली इसको परफॉर्म किया जाता है, उसके अकॉर्डिंगली इनको लिखा जाता है। Then 511 participant performance, 518 event and time and place, in case वो कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग है तो ये सब चीज़ भी उसमें एड ऑन होगी। 520 समरी, 546 इज लैंग्वेज। ये आपके और एडिशनल टैग्स थे जिनके बारे में आपके सामने क्वेश्चन आ सकता है।
Then 600 पर्सनल नेम जो कि एडिड एंट्री रिलेटेड आ जाता है। यस, 600 आपका पर्सनल नेम पे आ रहा है, 610 corporate name, 611 meeting name, 630 uniform title, 650 topical term, 651 geographic name, 655 genre and form. That are related to added entry. अगर आप ये देखेंगे तो यहाँ पे हमने डिस्कस किया था कि 600 में क्या आएगा, तो यहाँ पे सब्जेक्ट Access फील्ड आते हैं। Subject access field related to added entries वो यहाँ पर आती हैं। इसके बाद आपकी शुरू हो जाती है एडिड एंट्रीज की information. एडिड एंट्री की बात की जाए तो इसके अंदर ये आपकी नॉर्मल डिटेल्स आती है। सबसे पहला आ रहा है आपका 700 एडिड एंट्री पर्सनल नेम। कोई अगर मेन एंट्री पर्सनल नेम पे नहीं बना रहा है तब वहाँ पे एडेड एंट्री पर्सनल नेम से भी बनकर आएगी, या डिफरेंट ऑथर्स हैं तब भी पर्सनल नेम के उसके अंदर एंट्रीज एडेड एंट्रीज आएँगी। इफ़ कोई भी डॉक्यूमेंट के अंदर टू या थ्री ऑथर्स इन्वॉल्व हैं तो मेन एंट्री उसके फर्स्ट ऑथर पे बन चुकी है, बाकी के दोनों ऑथर पे उनकी एडिड एंट्री होगी और उनकी डिटेल आप यहाँ पर डालेंगे एडिड एंट्री पर्सनल नेम के अंदर, ठीक है। Then 710 in case added entry corporate name के अंदर बन रही है, कोई और कॉर्पोरेट नेम उसमें इन्वॉल्व है तो उसकी एडिड एंट्री का कॉर्पोरेट नेम आप यहाँ पर इन्वॉल्व करेंगे। ज़्यादातर हम ये यूज़ करते हैं। 730 एडिड एंट्री यूनिफॉर्म टाइटल है तो ये यहाँ पर आएगा। 740 एडिड एंट्री अनकंट्रोल्ड टाइटल है तो वो यहाँ पे स्टैब्लिश किया जाएगा, यहाँ पे उसको उसका एंटर किया जाएगा, ठीक है। Then 830 series edit uniform title, series related added entry या लोकेशन रिलेटेड जो एडिड एंट्री है वो इसके अंदर आती है। यहाँ पे हमने पढ़ा था 800 is related to series added entry and location, यानी डॉक्यूमेंट का लोकेशन Access या सीरीज एडिड एंट्री की अगर information आपको देनी है तो वो इस फील्ड के अंदर आएगी जो कि आपका 830 फील्ड है 800 के अंदर। Series added uniform title and 856 is your electronic location and access. कभी कभार आपको प्रॉपरली उसके टैग्स अगर याद नहीं हो रहे हैं तो उसकी जो मेन सब फील्ड्स हमने पढ़ी थी उससे भी आप उनको Access कर सकते हो, ठीक है। नाइन एक्स एक्स जो कि लास्ट में आता है which is your user optional data, जो यूज़र को कुछ और एक्स्ट्रा उसमें information डालनी है यूज़र रिलेटेड कि यूज़र उसको कैसे Access कर सकता है या रिट्रीवल रिलेटेड, वो information यहाँ पर डाली जाती है। तो ये मेन टैग्स एंड सब फील्ड से MARC की जिसके अंदर एंटर की जाती है। मेन मेन मैंने आपको डबल टिक करवा के लिखवाई हैं जो कि कंपलसरी होती हैं, बाकी सबके ऊपर भी क्वेश्चन आता है। तो कहीं ना कहीं अगर आप इनकी मेन टाइटल्स को पता, आपको ये पता चल पा रहा है कि ये मेन कैटेगरीज हैं, तो अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है इसके कोई भी टैग के अंदर तो आपको पता है कि अगर इलेक्ट्रॉनिक लोकेशन या Access पूछा जा रहा है तो वो 800 का पार्ट है, तो उसी से रिलेटेड जो टैग होगा वही उसका आंसर होगा। इस तरीके से भी आप अपना आंसर क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। Then subject access field है, सब्जेक्ट रिलेटेड कोई टैग आपसे पूछा जा रहा है तो वो 600 का पार्ट आता है। नोट सेक्शन पूछा जा रहा है तो वो 500 का पार्ट आता है। एडिट एंट्री पूछा जा रहा है तो वो 700 के लिए के पार्ट के अंदर आती है। तो यहाँ पर अगर आपको मेन उसका जो क्लासिफिकेशन है वो पता चल जाएगा तो उसके अंदर फिर चाहे कितने तरीके से आपसे पूछा जाएगा आप उसका आंसर दे सकते हो। बाकी कुछ के अंदर जैसे 100 में ही 110, 130, तो वहाँ आपको मेनली पता होना चाहिए कि 110 पे क्या है, 100 पे क्या है, 111 पे क्या है, 130 पे क्या है, जो कि हमने इसके अंदर डिस्कस किया है। इस तरीके से इस पे क्वेश्चन बने हैं जो कि लास्ट में हम डिस्कस भी करेंगे क्या-क्या क्वेश्चन आए हैं। देन बात करते हैं MARC के स्ट्रक्चर की, किस तरीके से MARC को डिज़ाइन किया गया है, क्या-क्या फील्ड है उसके ऊपर, किस चीज़ों के अंदर उसको बांटा गया है या क्लासिफाई किया गया है। सो MARC 21 स्ट्रक्चर या MARC structure, the structure of MARC record divided into three elements. तीन एलिमेंट्स के अंदर इसको डिवाइड किया गया है। पहला एलिमेंट आ रहा है आपका रिकॉर्ड स्ट्रक्चर। ध्यान दीजिएगा इसके ऊपर भी बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है और यही चीज़ पूछी जाती है, इसमें से थोड़ा सा नेम चेंज करके, बट आपको जब चीज़ पता है कि ये चीज़ इसका पार्ट है तो आप उसका आंसर अच्छे से दे सकते हैं। तो first is your record structure, second is your content designation and the third one is data content of the record. पहला आता है रिकॉर्ड स्ट्रक्चर जो कि फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है आपको MARC का, then content designation, then data content of the record. ये सारी चीज़ इसके अंदर आती हैं, ठीक है। बात करें क्या-क्या चीज़ें उसके अंदर इन्वॉल्व की जाती है, रिकॉर्ड स्ट्रक्चर में क्या डाला जाता है, डाटा कंटेंट या फिर कंटेंट डेजिग्नेशन में क्या डाला जाता है। तो record structure, record structure it is based on international standard format for informing exchange ISO to provide overall framework of the record. जो ये MARC का हमने टैग्स एंड सब फील्ड्स बनी, तो मेरा यही मोटिव था आपको टैग्स पहले पढ़ाने का, ताकि आपको उसका स्ट्रक्चर पता चल जाए। तो ये जो टैग्स हैं, हर जगह को एक प्रॉपर टैग या प्रॉपर सब फील्ड प्रोवाइड की गई है, तो वो क्या है, वो किसके अंदर प्रोवाइड किया गया है, तो वो फ्रेमवर्क है उसका, जो फ्रेमवर्क किसके अंदर आता है, रिकॉर्ड स्ट्रक्चर के लिए। तो रिकॉर्ड स्ट्रक्चर यानी कि जो भी आप डॉक्यूमेंट का रिकॉर्ड Access कर रहे हो MARC के अंदर, जो बना रहे हो, उसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, वो कैसा दिखेगा, कौन सी फील्ड कहाँ होगी, ये जो बनाया गया, ये कौन से एलिमेंट में बनाया गया, प्रिपेयर किया गया, Record structure में, ठीक है। So it is based on international standard. International standard का मतलब यहाँ पर ये है कि कोई भी तरीके का डॉक्यूमेंट, क्योंकि इंटरनेशनली हम डाल रहे हैं तो बहुत सारी लाइब्रेरी या डॉक्यूमेंटेशन सेंटर उसको Access कर रहे हैं, तो उसको अंदर जो भी चीज़ें या information Access की जा रही है या बनाई जा रही है, तो वो ये ध्यान में रखना है आपको कि उसमें सारी information Access की जाए, सारा डॉक्यूमेंटेशन की each and every part access की जाए, ताकि हर लाइब्रेरी, हर डॉक्यूमेंटेशन सेंटर उसमें डिफरेंट टाइप ऑफ डॉक्यूमेंटेशन को Access कर सके। तो ये record structure के अंदर ध्यान दिया है, इसलिए उसको International standard पे बेस बनाया गया ताकि आप information को एक्सचेंज कर सके। किसके ऊपर डिपेंड था वो? I S O two seven zero nine, उसके फ्रेमवर्क के अकॉर्डिंगली उसको डिफाइन किया गया, ठीक है, ताकि उसको एक फ्रेमवर्क मिल जाए किस तरीके से उसमें information को रिकॉर्ड किया जाए। That is record structure. दूसरा पार्ट आता है कंटेंट डेजिग्नेशन। नाम से ही पता चल रहा है कंटेंट डेजिग्नेशन की वो रिकॉर्ड कहाँ होगा, जो आप इसमें डाटा एंटर कर रहे हैं वो डेजिग्नेट कहाँ होगा। तो content designation, it is a set of symbol by which data in the record are identify and manipulated. इसके अंदर proper set of symbols provide किए जाते हैं, जिसके अंदर से ये पता चलता है कि क्या डाटा उसमें एंटर किया जा रहा है और कि, किस तरीके से उसको हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, किस तरीके से पता लगा सकते हैं कि कौन से टाइप का डाटा कब, कैसे, किस तरीके से एंटर किया गया, क्या उसकी जगह है, कहाँ वो Access किया जा सकता है, थ्रू सेट ऑफ सिंबल्स, जो कि कंटेंट डेजिग्नेशन का पार्ट है आपका। And the third one element जो उसके अंदर आ रहा है, that is data content of the record. जो भी डाटा कंटेंट के अंदर या जो भी रिकॉर्ड के अंदर डाटा इन्वॉल्व है वो क्या-क्या है, किस अकॉर्डिंगली है, उसको कैसे रिकॉर्ड किया जाए। तो it record specific information field by field, it comprise description, subject headings, classification number and main entry. जो सारे हमने टैग्स पढ़े वो किस अकॉर्डिंग डिज़ाइन किए गए हैं, डाटा कंटेंट के अकॉर्डिंगली। अगर वो चाहते तो एक ही फील्ड रख देते, उसी में सारी information रख देते। उन्होंने सबको अलग-अलग सब फील्ड्स और अलग-अलग टैग क्यों प्रोवाइड किए, ताकि डाटा का कंटेंट अलग-अलग जगह रजिस्टर हो सके। सारे आईएसबीएन एक जगह, सारा डीडीसी नंबर एक जगह, यूडीसी के नंबर की अलग टैग, मेन एंट्री के नंबर की अलग टैग, ताकि सबकी मेन एंट्री एक ही टैग में इन्वॉल्व हो सके और डाटा का कंटेंट एक तरीके से अरेंज हो सके या फिर सेव हो सके। तो ये इसके तीन तरीके के स्ट्रक्चर थे जिससे MARC बनाया गया है। इन तीनों का यूज़ करके record structure, content designation and data content of the record. ठीक है, इसी के अंदर उसको कम्युनिकेट करने के लिए थ्री बेसिक सेक्शंस और बनाए गए हैं कि किस तरीके से वो कम्युनिकेट किया जाएगा बाय यूजिंग विच फील्ड्स और विच टाइप ऑफ सेक्शंस। तो अगर देखा जाए है लीडर सेक्शन, लीडर सेक्शन में फर्स्ट 24 कैरेक्टर्स का इस्तेमाल किया जाता है।
इसमें 24 करेक्टर्स को इन्वॉल्व किया जाता है ज़ीरो से लेकर 23 तक, ठीक है। इतने करेक्टर्स हो सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं होते, जो कि MARC को उस किस फॉर्मेट में डाटा को वो Access कर रहा है, वो डाटा को क्या फील्ड प्रोवाइड कर रहा है, क्या डाटा का नंबर है, कंट्रोल नंबर क्या है उसका, वो इसके अंदर इन्वॉल्व किया जाता है, जो MARC खुद जनरेट करता है, जिस नंबर के अकॉर्डिंगली वो एंटर कर रहा है bibliographic डिटेल को, डाटा फील्ड को, डाटा information को अपने अंदर, तो वो MARC लीडर के अंदर प्रोवाइड करता है। और उसी के एकदम बाद डायरेक्टरी, रिकॉर्ड डायरेक्टरी जनरेट होती है, जो कि ट्वेल्व कलेक्ट करेक्टर्स की होती है। इसके अंदर जो information दी जाती है, डायरेक्टरी मीन्स वो एड्रेस बताती है कि कहाँ पर वो प्लेस किया जाए, कहाँ पे आपकी information Access है। तो डायरेक्टरी के नंबर के अंदर जो नंबर प्रोवाइड किया जाता है, जो MARC इन्वॉल्व करता है, वो आपका डायरेक्टरी रिकॉर्ड डायरेक्टरी का पार्ट होता है, इसके अंदर इन्वॉल्व किया जाता है, ठीक है। ट्वेल्व करेक्टर्स का होता है, एड्रेस रिलेटेड की डॉक्यूमेंट कहाँ से डाला गया, कहाँ पे वो Access किया जाएगा, रिट्रीवल कैसे हो उसका, इसके लिए ये प्रोवाइड किया जाता है। And then data content related to your tags and sub field, bibliographic detail, ठीक है, bibliographic डाटा, क्लासिफिकेशन डाटा कहाँ जाएगा, किस तरीके से रिकॉर्ड किया जाएगा, क्लासिफिकेशन नंबर, मेन एंट्री कैसे बनाई जाएगी, एडिट एंट्री कहाँ जाएँगी, कहाँ पे एंटर करना है, पब्लिकेशन डिटेल, ये सारा डाटा कंटेंट जो कि अभी हमने पढ़ा भी था data content of the record, उसी की तरह डाटा कंटेंट है जिसके अंदर ये सारी information का ध्यान दिया जाता है, जिसमें आपके बाकी टैग्स एंड सब फील्ड्स आते हैं। कंट्रोल फील्ड रिलेटेड जो टैग्स है वो इन दोनों में आते हैं, ठीक है, जो कि I think आपका उसके अंदर जनरेट करता है MARC, और उसके लिए वो एक तरह से रजिस्ट्रेशन नंबर का काम करता है कि किस नंबर के अंदर वो information प्रोवाइड की गई डॉक्यूमेंट की, और किस तरीके से उस किस नंबर से उस डॉक्यूमेंट को वो Access कर रहा है या रिकॉर्ड में उसको उस नंबर से वो रिकॉर्ड कर रहा है। अगर आप उसको ढूंढना चाहेंगे तो वो जो प्रॉपर नंबर उसका लीडर के अंदर आ रहा है वो इसकी मेन फील्ड होगी। तो इस रिलेटेड भी क्वेश्चन आपके सामने आते हैं काफ़ी बार। तो ये आज आपका पूरा MARC का फॉर्मेट एंड स्ट्रक्चर आज हमने पढ़ा। तो MARC रिलेटेड जितनी भी information थी वो मैं पार्ट वन एंड पार्ट टू के मदद से आपके सामने लेकर आई हूँ, सो that आपको इजी हो जाएगा MARC के बारे में आप information को Access करना, जो भी बच्चे प्रिपेयर कर रहे थे MARC रिलेटेड या और अनदर bibliographic standard रिलेटेड।
अब आपको कंटिन्यूटी में यूनिट फाइव यानी कि जो UGCNET के एस्पिरेंट्स हैं उनको पता होगा यूनिट फाइव में जितना भी डिटेल है kind of DDC UDC CC उसमें हो चुका है complete, canons and bibliographic standards और भी डिफरेंट मेटाडेटा एलिमेंट्स वो सब इसमें हम डिस्कस करेंगे। अभी हमने इसमें MARC कंप्लीट किया है, नेक्स्ट क्लासेस में नेक्स्ट वीडियोस में आपको ISBD, CCF इस तरीके के फॉर्मेट आएंगे, सो that अब जो आने वाली वीडियो होंगी उसमें आपके यूनिट फाइव के सारे टॉपिक्स कंपाइल किए जाएंगे और यूनिट फाइव सारे टॉपिक्स Access करे जाएंगे, सो that unit five आप इन वीडियोस की मदद से और अच्छे से पढ़ सकते हैं और information Access कर सकते हैं। अब इसी में बात करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको ये अंदाज़ा लग जाएगा कि जो टॉपिक हम पढ़ रहे हैं उस रिलेटेड क्वेश्चन कैसे आया है या कैसे बना है। ठीक है, अभी देखा जाए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के अंदर तो पहला क्वेश्चन आपका आ रहा है मैच ऑफ द फॉलोइंग, जो कि जुलाई 2018 में पूछा गया था आपसे, और इसमें लिस्ट वन एंड लिस्ट टू के अंदर मैक MARC के टैग्स एंड सब फील्ड्स दे रखे हैं। इस तरीके से क्वेश्चन बहुत बार देखा गया है। मैंने हर पेपर के क्वेश्चन नहीं लिए हैं, एक आइडिया के लिए ये पेपर या क्वेश्चन लिया है ताकि आपको पता चल जाए। ऐसा क्वेश्चन बहुत सारे पेपर, बहुत सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आप Access भी करोगे, आपको देखने को मिलेगा। तो इसको कैसे Access करना है, अभी जैसे आप लोगों ने Access करी है information तो काफ़ी बच्चों को पता चल गया होगा कि क्या इसके आंसर्स के अंदर आ रहा है। तो ज़ीरो ट्वेंटी जो कि हमने पढ़ा that is related to ISBN। Zero twenty आपका ISBN है। नीचे के कोड्स आपको नहीं देखने हैं, सिर्फ और सिर्फ ऊपर का आप Access कीजिए information. तो ए है आपका बी, इस तरीके से आप अपना रफ पेपर या रफ वर्क में अपना information Access कर सकते हैं। आप लोग भी साथ के साथ इसको करिए, क्योंकि अभी आप लोग इसको पढ़ के आए हैं तो आप लोगों को भी अपना एक आंसर सॉल्व करना है, तो आप लोग भी इसको कीजिए। यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ साथ के साथ। 250 देखा जाए तो इसमें हमें दो दे रखे हैं, electronic location and data access, edition statement या सीरीज। तो 250 आपका एडिशन एंड स्टेटमेंट को देता है, तो ए का आपका हुआ फोर, ठीक है, एंड बी का आपका हुआ सेकंड, उसके बिल्कुल सामने। सी देखा जाए 440 तो इलेक्ट्रॉनिक लोकेशन एंड Access है और सीरीज एंट्री है, तो 440 is related to series. And last में 856 जो कि आपका सीरीज एडिड एंट्रीज के लिए, यूनिफॉर्म टाइटल के लिए और इलेक्ट्रॉनिक लोकेशन Access के लिए यूज़ किया जाता है, अभी हमने पढ़ा भी था, तो 856 आपका वन के लिए आता है। तो हमारा जो करेक्ट ऑर्डर बना इस क्वेश्चन के लिए वो बना ए का फोर, बी का सेकंड, सी का थर्ड, डी का फोर्थ, डी का फर्स्ट सॉरी। सो अगर आंसर्स देखे जाएं इसके अंदर तो आंसर है आपका ए बी सी डी का फोर सेकेंड थर्ड फ़र्स्ट, ये आपका आई थॉट आंसर बन रहा है, that is your correct option. ठीक है, यहाँ पे आपको इस वाले के साथ थोड़ी सी दिक्कत हो सकती थी, जिन बच्चों को नहीं आता तो वो यहाँ पे गलती कर सकते थे, बाकी सब अलग हैं, बट काफ़ी बच्चों से जैसे दो से भी आप एक्सेस करेंगे तो उसका आंसर निकल सकता था। तो second one is your correct option. ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। देन दूसरा क्वेश्चन भी इसी रिलेटेड आ रहा है, MARC related. MARC related question देखा जाए तो which of the following are parts of MARC record structure, just अभी अभी हमने पढ़ा है और आपसे ये जून 2019 में पूछा गया है क्वेश्चन। ठीक है, सो इसमें आपको एस्पेक्ट दे रखे हैं check digit, leader, directory, record, terminator. तो इसके अंदर क्या क्या आएँगे, चेक डिजिट तो नहीं आएगा, ये आपका आईएसबीएन और आईएसएसएन का पार्ट होता है चेक डिजिट। लीडर यस हमने पढ़ा, डायरेक्टरी यस, और record structure, record terminator is the same thing. तो ये चीज़ हमने पढ़ी, तो ये तीनों इसका पार्ट है, यानी कि जो आपका बन रहा है answer which is two three four, तो टू थ्री फोर यहाँ पे आपका आंसर बन रहा है विच इज़ डी ऑप्शन। तो डी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। तो देखिए इस तरीके से क्वेश्चन इस पे बन के आया हुआ है। देन ये वाला पेपर आपका ईयर 2021 में आया हुआ है, जहाँ तक मुझे याद है। इसमें भी आपको टैग्स के साथ दे रखा है, अगेन वही चीज़ें हैं, कुछ कुछ आई थॉट सेम ही है। ज़ीरो ट्वेंटी I S B N अभी हमने पढ़ा था, ए का फोर, आप लोग भी कीजिए, ठीक है, साथ के साथ मैं भी कर रही हूँ, ठीक है। Hundred main entry personal name, personal name का हंड्रेड टैग होता है जो कि बी का वन हुआ। Three hundred marks the physical description या फिर personal name added entry, added entry आपका सेवन हंड्रेड का पार्ट है और फिजिकल डिस्क्रिप्शन अभी हमने पढ़ा टू का पार्ट, यानी कि फिजिकल डिस्क्रिप्शन थ्री हंड्रेड का पार्ट है। तो सी का आपका हुआ टू एंड डी का आपका हुआ थ्री, तो इसका बन रहा है four one two three, four one two three पहला ही दिख गया, यही आपका करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, तो जब आपको प्रॉपरली इसकी information पता होगी तब आप उसका अच्छे से आंसर कर सकते हैं। कभी-कभार क्वेश्चन और ऑप्शंस में एक दो ही चेंज किया जाता है तो बच्चा वहाँ कंफ्यूज हो जाता है। तो इसके लिए प्रॉपर information होना, प्रॉपर टेक्निक का पता होना कि कैसे क्वेश्चन आएँगे, किस तरीके से उनको Access किया जाएगा, बहुत ही बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस वजह से आपको थोड़ी और हेल्प अच्छे से मिली होगी कि किस तरीके से क्वेश्चन होते हैं। ऐसा नहीं है सिर्फ और सिर्फ ये तीन क्वेश्चन आए थे, ये मैंने आपको एक काइंड ऑफ हिंट के लिए या एक एग्जाम्पल के लिए दिखाए हैं कि किस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं। इस तरीके से बहुत बार MARC के अंदर क्वेश्चन पूछे गए हैं और साथ के साथ जब हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन की मैं सीरीज़ बनाऊंगी तब हम उसमें सारे क्वेश्चंस देखेंगे। बट मैं वो सब सोच रही हूँ कि जब आपका एग्ज़ाम्स बिल्कुल नज़दीक आए या पास में आए तब एक एज अ रिवीजन के लिए आपके लिए वो बहुत बेनिफिशियल होगा, तब मैं उसको प्रिपेयर करके डालूँ। अभी मैं ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक आपके सामने लाना चाहती हूँ ताकि दिसंबर अटैम्प्ट आपका अच्छे से हो सके। एंड एक नोटिफिकेशन भी जारी हुई है, अभी तक प्रॉपर कंफर्म नहीं हुआ है, मे बी आज या कल में कंफर्म हो जाए। ये दिया गया है कि सिक्स दिसंबर 2023 से लेके 22 दिसंबर 2023 तक ugcnet के एग्ज़ाम लिए जाएंगे। तो ये काइंड ऑफ टेंटेटिव, एक तरह से डेट शीट है कि सिक्स दिसंबर से लेके 22 दिसंबर तक आपका पेपर हो सकता है library information science का। इसके बीच में, अब वो पहले भी हो सके, बीच में या फिर एट लास्ट में भी हो सकता है, बट आप ये मान के चले कि दिसंबर में आपका पेपर होगा। तो ये टेंटेटिव चीज़ आ गई है। बाकी आप प्रॉपर नोटिफिकेशन के लिए ugcnet की वेबसाइट या एनटीए ugcnet की वेबसाइट Access करते रहिए ताकि वहाँ पे ही आपको करेक्ट नोटिफिकेशन मिलेगी। अभी ये टेंटेटिव डेट शीट आई है, इसको कंफर्म मत मानिएगा आप, ठीक है। जैसे ही कंफर्म हो जाएगा तो मैं एज अ वीडियो के थ्रू आपको इन्फॉर्म करूंगी कि कब आपके एप्लीकेशन फॉर्म आ रहे हैं या कब आपका पेपर डिसाइड हुआ है कि एग्ज़ाम होगा। तो तब तक के लिए जब टेंटेटिव आपकी डेट शीट आई गई है तो आप ये ध्यान में लेके चलें कि बस अब कुछ ही महीने रह गए हैं। सितंबर ऑलरेडी चल रहा है, हाफ सितंबर से ज़्यादा टाइम निकल चुका है। आज से अभी से एक एक टॉपिक लेके आप शुरू हो जाइए। जिन बच्चों की अच्छी प्रैक्टिस है, साथ के साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जो भी क्वेश्चंस मैंने डिस्कस करे हैं, वीडियोस बनाई हैं, उनको आप अच्छे से Access कीजिए। और जो फर्स्ट अटैम्प्ट देना चाहते हैं तो जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म आएंगे मैं आपको ज़रूर बताऊंगी, सो that आप अपने फर्स्ट अटैम्प्ट की तैयारी या अपना फर्स्ट अटैम्प्ट अच्छे से दे सकें। जो भी आप ugcnet का तैयारी कर रहे हैं बच्चे, उनके लिए information थी, जो सोच रहे हैं उसके बारे में उनके लिए भी थी। तो आज से अभी से आप अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए, अभी भी टाइम है और अच्छे से प्रिपेयर करने का। तब तक के लिए आप वीडियो को अच्छे से Access कीजिए। MARC रिलेटेड आज हमने सारा टॉपिक पढ़ा। इसके बाद अब जो आपके सामने वीडियो आएगी that are related to ISBD CCF and unit five related सारे टॉपिक्स पहले हम सारे वही करेंगे, उसके बाद दूसरी यूनिट लेके उसके सारे टॉपिक्स करेंगे। इस अकॉर्डिंगली अब आपके सामने वीडियो आएगी। एंड मैं पूरी कोशिश करूंगी कि अब वीडियोस आपकी यूनिट वाइज अरेंज करूं ताकि बच्चे को ढूंढने में ज़्यादा परेशानी ना हो।
इसी के साथ आपका कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। कोई भी इशू है, नोटिफिकेशन से रिलेटेड कोई आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, ठीक है, आपको उसकी इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिलेंगी। तब तक के लिए वीडियो को अच्छे से Access कीजिएगा। कोई भी डाउट आता है कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं। कोई भी टॉपिक रिलेटेड आप वीडियो चाहते हैं वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको सारी वीडियो टाइमली आप तक मिल सके। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। इस वीडियो को अच्छे से लाइक कीजिएगा, Access, Access कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। Thank you so much.